स्वागत आप सभी का दोस्तों मेरे चैनल प्रोग्रामिंग वित नितिन में आज इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी वेबसाइट एक ऐसी एप्लिकेशन के बारे मैं बता हुआ जिसको यूज करके आप अपनी online meetings और online classes के अंदर कुछ creative कर सकते हैं जैसे आपको पता है कि जो meetings होती है ये जो online classes होती है ये बहुत ज़्यादा boring होती है participants के लिए तो उनका जो ध्यान है वो आपकी class में और आपकी meeting में लगा रहे और इस technique से आपको भी पता चल जागा कि जो आपके participants हैं वो आपकी meeting में है और वो आपको ध्यान से सुन रहे हैं कि नहीं सुन रहे हैं चोटे चोटे questions जो है उनसे पूछ सकते हैं और उनसे questions पूछके और उनसे answers को collect करके आप results भी display कर सकते हैं कि इतने लोगों ने जो है वो सही answer दिया है इतने लोगों ने जो है वो गलत answer दिया है तो इस तरह की जो procedure होती है इसको basically आप सभी लोग जानते है इसे polling कहा जाता ह ठीके polling का मतलब होता है कि आप participants को एक question दिखाएंगे और उसके आप कुछ options दिखाएंगे और उन options में से कोई एक option जो की सही होता है अगर उस पे जादा लोगों ने vote किया इसका मतलब जो आपके participants की meeting को ध्यान से सुन रहे हैं आपकी class को ध्यान से सुन रहे हैं और अगर mostly participants से गलत आंसे जिया इसका मतलब उन लोगों कुछ भी समझ में नहीं आरा है तो polling का जो concept होता है यह सिर्फ यह जानने के लिए होता है कि जो आपके participants हैं वो आपकी बातों को सुन रहे हैं ध्यान से की नहीं सुन रहे हैं तो जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा कई applications के कई meeting apps के अंदर जो polling का option होता है वो by default होता है mostly apps में जो यह polling का option है वो मिल जाता है पर जो Google meet app है उसके अंदर यह option अभी introduced नहीं किया गया है तो अगर हम Google meet के थुरू या किसी भी application के थुरू meeting ले रहे हैं जो आपको free account में polling का option नहीं देती है तो मैं जो इस video में trick बताने व इस video में उसके थुरू आप अपनी meetings के अंदर polling conduct कर सकते हैं और आप जान सकते हैं कि जो आपके participants है वो आपकी meeting में ध्यान दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं तो दोस्तों शुरू करने से पहले जिन्होंने चैनल को subscribe नहीं किया है वो प्लीज subscribe करिए video को like करिए अगर आपको लगता है कि हम like क्यों करें बिना देखे video को तो आप video को end तक देखे और अगर आपको यह चीद पखन आती है तो आप इसे like करिए video को जाए से शेयर करिए ताकि जो फार्दा आपको मिल रहा है वो दूसरों को भी मिले और वो लोग भी इस video से कुछ सीख सके तो चलिए दो website की खास बात यह है कि यह आपको question answers और polling generate करने के लिए help करती है free of course ठीक है अलग कि इसके पास अलग-अलग plan है अगर आप pricing में जाएंगे तो आप देख सकते हैं कि इसके पास जो हो कई सारे अलग-अलग plans है जैसे business plan है education plan है और single event plan भी यहाँ पे है ठीक है तो business plan के अंदर आपके पास यह free account है ठीक है यहाँ पर आपको up to 500 participants की limit मिल जाएगी basic polling world clouds and question answers आप create कर सकते है instant quiz leaderboard run on a single screen easy participant access no download required online help and support ठीक है यह आपको एक free account मिल जाएगा और education का जो module है उसके अंदर आपको free account मिल जाएगा बट उसके अंदर आपको 100 participants यह है बाकि सारी जो चीज़े हैं व जाना लीजिए तो आपके लिए वो better होगा तो कि education के अंदर आपकी जो limit है वो खोड़ी कम हो जाती है ठीक है तो business account अगर आप बना लेंगे तो आपके लिए वो एकदम perfect रहेगा अब account कैसे बनाना है वो मैं आपको इस video में बता रहा हूं ठीक है तो एक एक step करके मैं आप आपको सारी चीज़े बताऊंगा आप यहां पर account कैसे बनाएंगे कैसे use करेंगे सारी चीज़े में आपको बताऊंगा और थोड़ा जल्दी जल्दी बताने के कोश्च करूँगा ताकि यह जो वीडियो यह चोटा रहे ज्यादा लेंदी ना हो जाए ठीक है आपको वाप आपको दिखाई नहीं दे रही है मुझे पता है क्योंकि आपको अपनी email id यहां पर इंसेट करनी है ठीक है और password आप कुछ भी नया create कर सकते हैं यहां पर जो आप याद लग सके ठीक है इतना करने के बाद आपको create के उपर click करना है जैसे ही आप यह करेंगे यहां पर आप आप से नाम पूछेगा तो आप यहां पर नाम दे दीजिए ठीक है यहां पर आपको एक option दिखाई देगा I want to use WeWork for business और education तो आप यहां पर business करके company के अंदर लिख दीजिए my company ठीक है और URL के अंदर आप अपना URL साइट कर लीजिए आप चाहे तो आप अपना नाम भी लि आप इसे गलर से ऐरर शोगा जैसे यहां आपको नाम मिल जाए तो आप उसे use कर लीजिए जैसे यह आपको अरो देना बंकर है आप उस नाम को use कर लीजिए इतना करने के बाद आपको title में लिखना है आप यहां पर लिख दीजिए owner ठीक है यहां पर phone number आप डाल दीजिए ठीक है और यहां पर आप country select कर लीजे ठीक है country select करने के बाद आपको complete account setup के उपर click करना है इतना करने के बाद आपने जिस नाम से URL set करीती आप देखेंगे यहां पर उपर की उस नाम से जो यह URL यह बन चुकी है ठीक है और उसी के नीचे यह जो नया page open हुआ है यहां पर लिखा हुआ है यू must verify your email address और your Vivox account will be deactivate ठीक है तो आपको यहां से क्या करना है पहले इस account को activate करना है तो आपने जो Gmail ID use करीती आपको वो Gmail account को open करना है ठीक है Gmail account का आप जैसे जाएगे आप देखेंगे Vivox की तरफ से आपको एक mail आया होगा आप उस mail को open करेंगे तो इस तरह से उसमें verify my account पर बटन होगा आप उसके उपर click करेंगे तो आपको जो account है वो verify हो जाएगा ठीक है अब देखिए जैसे आपने verify करा तो यह page वापस पर open होगा है तो आपको कोई message यहां पर yellow color में नहीं दिखाई देगा अब आपके पास यहां पर दो टैब है एक तो meeting tab है और दूसरा account tab है तो आपको अप्ग्रेड करने को option देगा और meetings के अंदर आप जितनी meetings create करेंगे आप यहां पर पहले से ही meeting create करके लग सकते हैं अपने पोल को ready करके रख सकते हैं जैसे मानली जै आपको दिन में पांच meeting लेनी है तो आपने आपने पांच meeting create कर दी और उन पांच meeting के अंदर अलग-अलग polls आपने create करके लग दी है मानली जै आपकी जो एक meeting थी वो दो घंटे की थी यहां पर आपने create meeting कर रहा तो यहां पर मैंने लिख दिया meeting 1 और create के उपर क्लिक कर दिया तो यह meeting create हो गई है अब आप क्या कर सकते हैं आप यहां से इस meeting की उपर जब आप click करेंगे तो यह meeting है यह एक नए page पर open हो जाएगी इस तरह का interface आपको मिल जायागा यहां पर आपको कुछ options मिल जाएगे date आपको मिल जाएगी, meeting का नाम आपको मिल जाएगा, meeting की id आपको मिल जाएगी ठीक है यहां से आप meeting की information copy करके किसी भी user को भेज सकते हैं, किसी भी participant को भेज सकते हैं, तो आपको बता दूँआ, इसको play कैसे करवाना है, आपको participants कैसे इसको use करताएंगे, तो भी मैं आपको बताऊँगा, तो यह आपकी meeting है, यह open हो गई है, यहां पर आपको team button मिल जाएंगे, pause, play और stop का, अभी आप देख सकते हैं, आपकी meeting status है, वो waiting है, start the meeting to enable polling, जब आप start करेंगे, तो भी वो इस poll को play करता हैंगे, अगर आपने इसको pause करके रखा होगा, तो कोई भी आपको participant है, वो इस poll को play नहीं कर सकता, पोल के जो answer से वो submit नहीं कर सकता, अब यहां left hand side से आपके पोल का option है, और question and answer का option है, हमें अभी पोल का ही use करना है, तो यहां पर जो pause option है, वो by default selected है, यहां पर आप देखे 500 connections के साथ, आप इसे play कर सकते हैं, यहां पर post section के अंदर आपको create new pause का option मिल जागा, इसके उपर आपको click करना है, जैसे ही आप क्लिक करेंगे, तो यहां पर question लिखने के लिए space आजाएगी, यहां पर लिख दिया है, if I am a human, so is it possible that I have four eyes, इस तरह से मैंने एक question लिख दिया है, यहां पर जो पोल में participants को दिखाई देगा, यहां पर आप मुझे choices एंटर करने का option आ रहा है, तो मैंने लिख दिया yes और no, यहां और no लिखने के बार, yes, no और may be, मैंने यहां पर तीन option लिख दिया, तो आप देख सकते हैं, यहां पर तीन options मेरे पोल में आ गए हैं, यहां से मैं correct answer के पर टिक कर दूँआ, और यहां से जो correct answer है, उसे मैं select कर लिए है, तो मैंने यहां से correct, जो है no का जो option है, उसे मैंने select कर लिया है, तो मैंने यहा एख सकते हैं कि यहां पे जब हमने ये से ऐड कर दिया है तो यहां पर तीन अपशन आ गया है दिलीट करने का और कॉपी करने का तीक ya कर और यहां पर एक यह टिक करने का option भी आ गया है, अगर आप सारे पोल एक साथ डिलीट करना चाहते हैं, अगर आपके meeting के अंदर बहुत सारे पोल सो तो आप उनको सबको एक साथ यहां से select करके यहां से delete भी कर सकते हैं, तो यह जो है आपको पोल क्रियेट हो गया है, यहां प can I fly, so may I able to fly, ठीक है, यहां पर इस पोल को में आड के उपर क्लिक करके add कर दिया है, ठीक है, तो यह दो पोल मेरे meeting के अंदर आ गया है, अब कैसे मुझे इन्हें प्रेजंट करना है वो मैं आपको बता रहता हूं, किसे प्रेजंट करना है बस्तिक्तिक्लिश को कैसे प्रे तो प्रेजेंट करने के लिए आपको क्या करना है, आपको यहां से पहले इसे प्ले करना है, अब यह जो पोल है, यह आपका स्टार्ट हो गया है, अब जैसे कि आप देख सकते हैं, यहां पर प्रेजेंट का बटन दिखाई जाएगा, अब इस प्रेजेंट के उपर क्लिक कर और meeting में अगर आप इसको शो करना चाहते हैं तो आप यहां से open in a new browser कर सकते हैं तो यह देखिए जो poll है इस तरह से यहां पर आपको दिखाई देने लग जाएगा तो जैसे ही यह जो screen है दिखाई देने लगेगी आपकी meeting में तो आपके participants को क्या करना है इस URL पर उनको join करना ह अब आपको मैं एक नए टैब में करके बता दे रहा हूँ वीवाक्स डट एप मैं ने open करा ठीक है participants को directly web browser का use करके इस चीज को open करने में जैसे वह वीवाक्स डट एप उपन करेंगे इस तरह का interface उनको mobile पर दिखाई दे जाएगा ठीक है वैसे इस website की application भी है जिसका वो use क सकते हैं बट application अगर आप नहीं download करवाना चाहें अपने participants को तो वो directly इस तरीके से इसको use कर सकते हैं तो इतना करने के बाद यह जो id है यह id उन्हें inside करनी है 153656 and 454 इतना करने के बाद आपके participants को join के उपर click करना है तो देखे इस तरह का जो interface उनके सामने उनके mobile पर आ है यहां पर दिखने लग जाएगा if I am a human so it is possible that I have four eyes यहां पर देखे यह पोल यहां पर इस तरह से उनकी जो device से वहां पर दिखने लग जाएगा selecting a choice will automatically send it तो यहां पर जैसे ही मैंने select करा तो यह send हो गया है तो यहां पर आप देख सकते हैं कि एक person ने इस पोल को attempt कर लिया है ठीक है यह देखे शो result अगर मैं करता हो यहां देखे एक person ने यह जो पोल है इसे अटेंट कर लिया है इसी तरीके से जितने लोग भी इस पोल को जैसे अटेंट करेंगे आपके पास जो answer से हो submit होते जाएंगे ठीक है जो आपका पहला question हो गया अब आपको इसको end करना ह है close करना है इस पोल को तो आप इसको यहां से close कर दीजे ठीक है तो आपकी screen पे जो result दिखाई देगा आपकी meeting के फुरू आपके participants को वो result दिखाई दे जाएगा ठीक है शो correct answer करके आप उन्हें बता सकते हैं कि correct answer कौन सा था इस तरीके से आप उन्हें correct answer भी यहां से दिखा सकते हैं जो टिक का option है यहां से आपके correct answer भी दिखा सकते हैं इस तरह से उनकी screen पे भी देखिए जब आप close करेंगे तो पता पर जागा कि correct answer कौन सा है जब आपने यहां से show correct answer करा तो उनकी screen पे दिखाई देने लग जाएगा कि correct answer कौन सा है तो result उनकी screen पे भी display होगा और अब आपने पोल को stop करा और वापस से शुरू करा तो यह आपका second question यहां पर आ गया ठीक है पहले जो था वो first question आ गया था अपने इसको यहां से exit पोल करके वापस से जब start करा तो यहां पर आपको second question जो है वो दिखने लग जाएगा तो आपके participants की screen पे भी second question जो है वो दि को देखिए यह result आ गया ठीक है उनकी screen पे भी result आ गया कि सही है की नहीं उन्होंने yes को tick करा था कितने लोगों ने tick करा वो भी पता पड़ जाएगा ठीक है जैसे आप यहां से tick के ओपर click करेंगे show correct answer तो correct answer दिख जागा ठीक है तो correct answer उनकी screen पे भी दिखाई दे जाएगा इस तरह से जो है वह आप polling का use कर सकते हैं अपनी meeting में और अपने participants को engage कर सकते हैं अपनी meeting में को different activity उन से करवा के आप उनको attract कर सकते हैं अपनी meeting में तो यह चोटा सा demonstration था इस वीवाक्स website का या कह लीजे इस वीवाक्स application का ठीक है दोस्तो तो इस तरह से आप जो है वह वो कर सकते हैं अपनी meeting के अंदर अब जैसा कि यहाँ पर question answer का जो section है वो मैं आपको बता देता हूं तो यहाँ पर question answers publish कर सकते हैं ठीक है इस तरह से आपने ये question को लिख दी type कर दिया है और इससे आपने send कर दिया है ठीक है if my name is there then who is by so question answer का जो section होता है वो basically कोई भी announcement करने के लिए आप यूज कर सकते हैं आपके meeting में अगर आपको कोई announcement करना है तो आप question answers section का use करके announcement कर सकते हैं यह basic use होता है question answer का, आप इसे यहां से off भी कर सकते हैं, तो आप देखेंगे कि यहां पर question answer का section है, वो चला गया है, तो question answer basically आपके purpose के लिए है कि अगर आप कोई questions डिस्प्ले करवाना चाथ है, अपने users को इस application के interface के तुरू, तो आप question answer से start करके, अपने question को यहां से put up कर सकत हैं, ठीक है, उसके surveys वो यहां से off है, आप surveys को चालो नहीं कर सकते हैं, यहां पर देखिए survey का जो icon यह दिया हुए, बट आपने जो account बनाया है, वो free account है, तो आप यहां से surveys को start नहीं कर सकते हैं, ठीक है, अब यहां पर जो बाकी चीज़े हैं, यहां पर data और question है, ठीक है, इस तरह से जो है, वो आप polls का use कर सकते हैं, अब अगर आपको अपने poll को stop करना है, तो आप यहां से stop भी कर सकते हैं, तो कोई भी आपके poll को access अब नहीं कर पार, ठीक है, ठीक है, अब आप देख सकते हैं, जैसे मैंने poll को stop करा, sorry unable to join the meeting, please try again later, ठीक है, तो यह जो participant का interface था, यहां से आपकी जो poll की meeting है, वो end हो चुकिए, ठीक है, अब यह जो idea work नहीं करेगे, ठीक है, तो यह idea आप बार बार भी use कर सकते हैं, अगर आपने meeting बना के रखी हुई है, तो आप इसे बार बार भी use कर सकते हैं, एक से ज़्यादा meeting नहीं, बस आपको यहां से start off करना पड है, अब अगर आपको यहां से meeting को delete करना है, या participants को invite करना है, तो participants को invite करने के लिए, आप यहां से invite participants को पर click करेंगे, तो यह जो URL है, यह आप उनको copy करके दे सकते हैं, तो directly आपकी meeting में join हो जाएंगे, उनको ID भी insert नहीं करने पड़ेगी, और अगर आप उनको app download करोना चा और अगर आप उनको directly join करोना चाते हैं, तो आप यह website की link को ने दे दीजिए, और यह ID आप उने दे दीजिए, तो वो ID को insert करते से ही, आपकी meeting को join हो जाएंगे, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था, ठीक है, अगर आपको यह meeting को delete करना है, तो आप यहां पर click करिए, औ यहां से इसे delete कर दीजिए, ठीक है, इसको duplicate करना है, तो आप duplicate भी कर सकते हैं, इसकी meeting ID हो अलग generate हो जाएगी, ठीक है, अब इस plugin की एक खास बात यह है, कि इसका जो PowerPoint एक add-on है, जो आप use कर सकते हैं, बट PowerPoint add-on को use करने के लिए आपको यहां से इस plugin डाउनलोड करना पड़ 16 और 19 तो यह Microsoft के वर्जन, PowerPoint की जो वर्जन से सिफ उनी में ही add हो सकता है, 2007 के अंदर यह add नहीं होगा, 2010, 13, 16, 19 में यह add हो जाएगा, ठीक है, इसे आप डाउनलोड करेंगे और install कर लेंगे, ठीक है, यहां से authentication एक code generate होगा, जो आपकी PowerPoint presentation को synchronize करेगा, तो यह एक additional option है, जो म आपके लिए बहुत easy रहेगा, तो दोस्तों, जब आपका सारा काम complete हो जाएगा, तो आप इसे यहां से logout भी कर सकते हैं, ठीक है, यह logout option यहां पे दिया हुआ है, तो दोस्तों, अगर यह tutorial आपको पसंद आया हो, यह video आपको पसंद आया हो, तो दोस्तों, अगर आपको लगता है कि इस वीडियो को देखने के बाद, अगर यह process आप अपनी meeting में करते हैं, तो आपके participants आपके meeting में ज्यादा ज्यान देगे, आपके साथ interact करेंगे meeting में properly, और आप जान पाएंगे कि गुलोव meeting में properly involved हैं कि नहीं है, तो दोस्तों, प्लीज मेरे इस वीडियो को ल हुआ कि बाद K